नमस्कार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयरवेद की महत्तुता के बारे में हां जी तो इंपोर्टेंस ओफ आयरवेदा एक्चुली आयरवेदा को आज की टाइम पर हमने एक आल्टरनेटिव मेडिसेंस के रूप में देखा है जाना है जो हमारे कि अध्यूद्व के रूप में हमारी आने वाली जेनरेशन को या हमारी आने वाली जो पीडिया हैं उनको बताने की कोशिश की जा रही है कि यह अल्टरनेटिव मेडिसेंस है पर ऐसा नहीं है आयरवेद एक कंप्लीट साइंस है कंप्लीट हेल्थ साइंस है चुली आयरवेद में हम दवाईयां स्वस्त रहने के तरीके इन सब के साथ साथ अमारा यह हमारे लाइफ स्टाइल को भी डिफाइन करती है हमारा वो लाइफ स्टाइल क्या होना चाहिए जिससे हम एक निरोगी काया के साथ अपनी जिन्दगी अपनी जीवन को विब्थीत कर सके तो आयरवेद के दो प्रियोजन होते हैं प्रियोजनम चास से स्वस्थत से स्वास्थे रक्षणम स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थे की रक्षा करना उसको निरोगी ना होने देना उसको डिजिस से ग्रस्त होने से रोपना और दूसरा ह तो अगर कोई निरोगी हो गया है तो उसकी तो पहले वाले प्रियोजन से हम ऐरवेद के उसकी जो डिफाइन करते हैं कि इसको रोगी होने ही नहीं देना है ना और दूसरे में हम देखते हैं कि आतुरस्य प्रश्मन चाहूं का मतलब है कि अगर कोई रोगी पेशिंट है अगर के बाद उसको ठीक कैसे करना है तो आयरवेद आतुरस्य प्रश्मन चाहूं मतलब आतुर व्यक्ति रोगी व्यक्ति का प्रश्मन मतलब उसके रोगों को शांत कैसे करना है तो यह दो प्रियोजन आयरवेद के होते हैं इसमें चार तरह की हमारी आयू के बारे में ब है आयरवेद है तो आयरवेद में हम देखते हैं कि चार तरह की जो है आयों का औरनन किया गया है ही टाहितम सखं दुखं आयूसत सरिडागम मानमच अच्छ न मानम चां Γिया त्रोबं सब्गाइदज ख सकते तो एक हितायू है आहितायू है यह दो तरह की शुरुवात की आयू है और हिताहितम सुखम दुखम सुख आयू और दुख आयू यह चार तरह की आयू होती है तो यह चार तरह की आयू का वर्णन आयरुवेद में किया गया है अब आते हैं हमारे चिकित्सा के उपर तो चिकित्सा संबंधी आयरुवेद पहले तो आयरुवेद अगर ओवर्व्यू चिकित्सा तर लेते हैं तो चिकित्सा दो तहकी होती है तो चिकित्सा में क्या होता है कि बैसिकली चिकित्सा में जो दो तरह की divisions हैं वो इस प्रकार हैं कि एक तो होती है शमन चिकित्सा है ना दूसरे होती है शोधन चिकित्सा तो शमन चिकित्सा में हम क्या गरते हैं जैसे आपको कोई सब्सक्राइब किसी को पेशेंट को किसी को बिमारी होती है कोई तो उसके बाद जो उसको दवाईयां या उसको जो पॉश्धी दी जाती है उससे उसके रोगों का शमन हो जाता है तो शमन होने पर वो जो है उसके रोग दब जाते हैं उसका उसका जो पेन है वो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है लेकिन वो कुछ समय के लिए होती है अगेन अगर उसने वो जिस प्रॉब्लम की वज़े से उसको जिस जिन कारणों की वज़े से उसको प्रॉब्लम होती है अगर उनका सेवन फिर से करता है उनका अगर किसी को जो है पंखा या एसी से अगर जुखाम होता है तो दवाई लेके ठीक हो गया और अगले दिन वो फ इतनी महत्वून इतनी कारगण नहीं बता है जितनी शोधन चिकित्सा दूसरा परकार जो आईरवेद में चिकित्साओं का बताएगा वो शोधन चिकित्सा है शोधन चिकित्सा में हम क्या करते हैं शोधन चिकित्सा में हम पंच कर्मों द्वारा रोगी के शरीर से जितने भी उसके मल हैं उनको बाहर निकालते हैं तो उसमें क्या होता है उसमें पेशिंट का जो काय है जो उसका शरीर है वो शुद्ध होता है तो शुद्ध होने पर उसके शरीर में अगर वो फिर से रात को इसी में सो रहे तो अगले दिन उसको जुखान नहीं होगा तो लेकिन एलोबैद में क्या है? एलोबैद में होता है कि एलोबैद में शमची कित्साब वो ज़्यादा महत्तूता दी जाती है वहाँ पर यह नहीं है कि जड़ से खत्म करना है हमारे जड़ से ठीक किया जाता है चीजों को इसलिए इसमें टाइम लगता है और मतलब जिन चीज़ बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके जिसका आयुरवेद में ही सिर्फ उपचार मिल सकता है आपको और जो है उसमें एलोपैस में उसका कोई उपचार नहीं है जैसे रुमेटोइड आर्थरैटिस हो गया है और जो है आपका वो हो गया क्या बोलते हैं उसे एसी डिटी हो गई हमलता जिसको हम बोलते हैं और उच्च रक्त चाप हाइपर टेंशन हो गया तो इन चीजों की जो है आपको उपचार नहीं मिलेगा उनमें इनको शमन करने वाली जगित्सा है उनके पास तो वो क्या करते हैं कुछ टाइम के लिए हमारी हमारा जो रोग है उसको शांत कर देते हैं उसको ठीक कर देते हैं पेशेंट को लगता है कि यह तो बहुत अच्छी दवाई हैं हमने आज सुबहें खाई और शाम तक मैं आराम हुए बल्कि ऐसा नहीं है हमारा जो आईरवेध है वो इस तत्ते पर काम करता है कि आपके रोगों को आपके आपके जो दोष्च वाई हमारे शरीर में बढ़े होए हैं पेशेंट नोग है उनको कम कैसे गंने है तो यह आई डिसकस कर रहे हैं इसके बाद आयरुवेद से अगर आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो आयरुवेद की महतुता है यह प्लस पॉइंट है कि आयरुवेद से आपका जो रोग है वो पूरी तरह से जड़ से खतम होगा लेकिन ऐसा आपके साथ ऐलोपैथी में नहीं होगा शर्त है कि आपको जो आयरुवेद की आपको चिकेस है वो आपको पूर्णते लेनी होगा इसको बीच में छोड़ना है हां लंबी होती है कुछ पर वो आपको पूर्णते पूरी गणनी पड़ेगी धन्यवारे